जहिन चलिए समझते हम लोग यह जेट इंजन और टर्बो जेट क्या होता है उसमें भी देखेंगे तो अभी भारत में एक नया मिसाइल पर इक्षड किया है इस क्रेम जेट इंजन से लगा हुआ हाइपर सोनी हाइपर सोनी का मतलोता ध्वानी की रफ्तार से पांच गुना स बीजाते एक सेकन में एक देड़ क्लो मेटर चला जाता है तो यह जहाज सुफ़रा उड़ता कई से इसमें जेट इंजन कैसे में होता है और इस हावा में इसके जोjayट इनच है यह खराब हो जाए या कोई पक्षी में टकरा जए और बंद हो जाए तो अगर यह तब यह ज आपके जहाज है जिनका इंगन बंद गया था हवा में फिर भी ये उतर गयते तो ये जेट इंगन कैसे काम करता है इसको समझते हैं देखें ये सीमपली सा इसका सिधांद क्या है येशेट इंगन का ये है आपका जहाज का इंगन जिसे हम लोग प्रोपेलर के च्छान में किए इपक्त कर देकि करता है यहां किरीव्यों करते हता है इसके ऑगए इस बहुत बड़ फैन लगाता है और गता है आगेसे बहुत ज्यादे हवा को हेक्षचा करते हैं पीछे की और फेकने से जब हवा पीछे जाएगी तो आगे की और जटका लगेगा जिस वएसे जहाज आगे चली जाएगी यह आगे से बहुत ही जादे मात्रा में हवा को खीछता है अब इसके आगे अगे अगर कोई आदमी आ जाएगा तो उसको खीच के अंदर ले जागा काट कूट के फेक देगा देगा दिखे नहीं यह बहुत बड़ा सा यह बोड आ गया थे इतना बड़ा सा चीज देख रहे नहीं गोल गोल नचने लगेगा तो इसके पास मज जाएगा उन्हें तो इस देख रहे हैं बकलोलवा खड़ा है चल जाएगा अंदर पीछे जूस बना के फेक देगा इसको अब जेट इंजिन का जो बेसिकली फ्लाइट का सिधांत क्या है कि जैसे हम गुबारा में हवा भर देते हैं और हवा को निचे से छोड़ेंगे ना तो हवा नीचे और गुबारा ऊपर यानि इतर हवा फेकेगा उसके उल्टा जहाद जाएगा तो यही क्या करता है यहां से हवा सक कर लिया और फेकेगा इधर से जहाज आगे चलते जाएगा अब जो इसमें क्या सिस्टम है बस यही समझना आए कि पंखिया कई से उड़ा देता है jet engine समझ में आ जाएगा बच्चा का चीज होता है jet engine अब simply समझेगा जो jet engine हम एक engine को निक आगे से जितनी हवा लेता है उसका लगबग 90% से ज़्यादे ही हवा को पीछे फिफेक देता है जिसे हम बाइप ऑगे की फिखेका थिखेक तो आ जिसर्षक होता है सिंपल है बस यही काम है जहाज उड़ाने में इस पंकी को ना चाहिए यह हवा पीछे फेकेगा जहाज आगे उड़ेगी जतना तेज न चाहिए उतने तेज हवा फेकेगा स्पीड बढ़ाना है हनाना केना चाहिए स्पीड धीमे करना है तो थाड़ा धीमाना चाहिए काम कतम यह हो गया जेट इंजन इसी को उड़ाने के लिए होता है अब कभी-कभी आप सुनते होंगे ना कि जब जहाज रनवे खुप पर लेंट करति है उसे रोकना होता है तो रिभर्स छलाना होता है तो लोगों को लगता है रिभर्स इंजन जाज आज या ml उल्टा चलाएगा कूछ town उल्टा नहीं चलाता वैसे ही चलाता है डrotatay अभी this normal way में क्या आता है कि हुआ इधर से आई हम इसमें green कलर से रणगे हुए तो हवा इधर अघ्र से आई और इधर चली गई तो इए जोंस्थ है जहाजी दर अराम से जाएँगा लिकिन ज़रा सोचिये कि झीए अगर रन में छोता है हम को अचानब करोखना है तो एक काम करते हैं कैसे कि इसका पंखीया तो नशन्तरición रहेगा एक काम किया है, अगर यह हवा जो यहां से निकल रहा है इसके रास्ते में रुकावट लगा दे, तो हवा यहां से घुमके इधर चली जाएगी और यहां भी इन्यन में एक ऐसा सिस्टम लगाया जाता है कि जब हमें रिवर्स करना होता है। अब आप यह तो समझ गया है कि जहाज उड़ाने के लिए सिंपल सा है, इस फैन को न चाहिए, यह आगे से हवा सब करके पीछे फेकेगा, जहाज आगे चलिएगा, जरह आप सोचिये तो एक बात, इस सुरही पंखिया को को न चाहिएगा, आखिर पंखिया, पाइलेट हम लोग कहते हैं टर्बाइन, तो यह तर्बाइन जो पीछवा देख रहे हैं, यह तर्बाइन जहाज नहीं चलाता है, यह तर्बाइन पंखिया को न चाहता है, और यह पंखिया हवा बाहर फिटता है, जिससे जहाज उड़ जाती है, और कुछ नहीं है, तो यह उपरा व होता है और यह साफ द्वारा उटाने का मेंड काम करता है और इसे नहीं जिससे बन गया है तर्बो जेट अब यहीं समझने में हो जाती है कि इश सुरा को कई से न चाहे जाए जहार उड़ने का सिद्दै बस यह हाई नचेगा जा हवा फेक देगा अब इसको कई से नचाना है यह समझे देखे यह हवा से तो यह कई से नमचेगा तो अब हवा लेता है अंदर तो हवा एक लगभग लगभग 90% खेक देता है लेकिन इसको नचाने के लिए यहां इनयन लगाना पड़ेगा नचाने घूमाने के लिए कुछने कुछ लगाना पड़ेगा तो यह जब अंदर लेता है तो यहां एक लगा दिये जरता है compressor ये जो blue वाला area देख रहे हैं ये है compressor compressor उसे कहते हैं जो हवा को खीच के फिकता है दूसरे हो जैसे हमें कहीं आग लगाना है चुला वगर हमें तो आग कब लगेगा जब तक आप उसे oxygen नहीं दीजेगा आग थोड़े पकड़ेगा तो अगर धदका के जलाना है तो हवा और हमारी है अलुसूर लुसूर जलाना है तो कम oxygen दीजे तो जब धदका के जलाना है तो जादे हवा की जरूआत होता है तो जो हवा की सप्लाई करता हुसे compressor कहते है हम लोग का मूँ अभी तो compressor है ठंडी की दिन में अंगीठी आग जलाते है तो आदमी कौन ची है compressor है नकिया स हवा ले गी बाहर से यही हो गया compressor जेतन अगर यहाँ ज्यादे आग लगाना है तो ज्यादे फिकिये कम लगाना है तो हवाई जहाज में भी यही system है यह है compressor यह क्या करता है इधर से पंखवा जब नसता न तो यह तो ज्यादे एर बाहर फेग देता है ताकि जहाज उड़ इदर फूंग देता है, लगा दे, जला दे, यहां से, तो यह क्या करेगा, इदर उसे चूसेगा, यही काम है, कंप्रेसर का खुत्तम इतने पे जहाँ चलता है, अब समझी आगे क्या होगा, तो यह बाला एरिया है, यह फैन है, यह कंप्रेसर है, जाते से ज़्यादे हवा लेता है, क्योंकि उचाई पे जाने पे हवा की कमी हो जाती है, और हवा कम हो जाएगा, और ऑक्सिजन कम होगा, तो इन्हन में आगे नहीं लगेगा, अब यह यहां पे 10% क्या करता है, एर को कंप्रेस करके अंदर फेक देता है, और जब कंप्रेस करके फेकता है, तो इसक फुचुर फुचुर करके उसमें फ्यूल इन्धन फेकते रहते हैं सब अब इन्धन देखें यहां से इन्धन आईये गया है और यहां से चिंगारी आईये गया है अब इन्धन है चिंगारी है अब चाहिए ऑक्सीजन हवा में ऑक्सीजन उचाई पे कम रहता है तो कम ऑक्स इसको भेज देता है और यहां लग जाता है आग लगेगा तो हवा हो जाएगी गरम लग ऐबसको स Caucasus कम अड़िया ४ाइज दो जैसे इतर भागेगी तो इधर टर्माइन लगवा दिए ज़ता है पंख il लगा दिए ब्यू कान रहा है의 कंप्रेसर भेजा है इसका इंतजार कर रहा था fuel जहाज में petrol नहीं, kerosene oil पड़ता है वो एक अलग type का kerosene होता है petrol नहीं होता है तो यह यहाँ पर है, यहाँ आग लगा और यह हो गया, यहाँ आग लग गया तो इसे कहते combustion chamber यहाँ आग लग रहा है इसे कहते compression chamber यह compressor हो रहा है, और यह हो गया आपका fan यह उपर से निकल गया आपका exhaust bypass वो जहाँ चला दिया और यह जो गरम हवा निकली है यह आग लग के, यह इस turbine को नचाएगी यह नचेगा turbine, तो यह जुडा हुआ हुआ है यह आग के पंखा से, अब आगे वाला पंखा नचेगा यह सवसुरा पंखवा हावा फेक रहा है तो जहाँ जुड रही है यह जो compressor हो है तो यह हुआ है उसमें हावा चूस ले रहा है दे रहे इधर इधर फूंक दे रहा है जरा दे, जरा दे, ओके आई जरेगा तो यह नचने लगेगा हो गया, जहाँ जूड गया यही से जेट इंजन का जिसको हम तर्बो जेट करते हैं यह है टर्बाइन आई है जेट मिला दिये तर्बो जेट यहाँ थोड़ा सा फाक कर दिये है समझान यहा यहाँ जो हजिए यही चलाता काई से एधर सहववा बाहर फेक कर इसव फैन इशन से जूड़ा राता है किसके दवारा साफ्ट दवारा इच्ठवाईन उब्र आपका कमबसण चेंबर यहां पर फ्यूल कि रुसीन तेल और इस पार्क है इसको ऑक्सिज़न पंखा है अरे एक और पंखा चला पंखा क्या है एक तरह का पंखा क्या कहते है तो पंखा तो पंखा तो कंप्रेसर है नहीं पिछबा से हुआ को कंप्रेस करके ठेक देता है लो यहां पे यह कंप्रेसर है नहीं पंखा और कुंची है यहां पर यह समझ गया की नहीं आगया तो यह हो गया फायन, यह हो गया आपका यह कंप्रेशर, यह कंबर्शन आग लगने वाला, यहीं पर फ्यूलर इस्पार्क होता है, और यह हो गया टर्बाइन, और इसके इधर से नोजल से धूंगा निकल जाएगा गया कमसे, जहाज इंजन समझ गए यही है जेट अगवा जेट पिछवा टर्बाइन तर्बो जेट एक बात बताईए यह बात समझेए जब तक पिछवा वाला नहीं नचेगा अगवाला पंखिया नचेगा कोई से संञार है अई शसुरा कहता है यहां पर आग लगने बाला कि जब पंखिया नचेगा तब हावा आएगा अद तब इसमें आग बरेगा अद भागेगा तो कुल बवाल हो गया इक और आगी तुम पहले चलाओ अई कर आगी पहले हमको तुम चलाओ अब बवाल हो गया अब कुसको स्टार्ट करें चल जैसे मोटर साइhm vard में क्या हॉता है सेल्फी स्टार्ट में किसे खुच देदा भी अग अडर्वाफ जाकि आग लगा देता है तो हमको भी एगो चीछ चाहिए, जो तनी दिर में पंखवा को चला दे, कभी-कभी ट्रेन में पंखवा नहीं चलता है, ताजमी हत्वा से चला देता है, तो पाइलेट को क्या करना चाहिए, जहाज में से उतरना चाहिए, पंखिया नचा देना चाहिए, नच नच जैसे पर ले जाए गई तो इसके लिए हमको एको बैटरी लगाना पड़ता है जो इसको चला सके तो इसी के लिए जहाज के पिछवा लगा रहता है Auxiliary Power Unit APU इस बैटरी का होता है छोट मोट इइनन होता है पीछवा लागा मतलब इन्यन जी होता है यह में इन्यन है यहां आप देखिए यह में इन्यन एक दो तीन चार चार इन्यन हो गया और हर एक जहाज में पीछे लगा होता है एक APU Auxiliary Power Unit अब इसमें देखेंगे तो दो इन्यन है एक दो, यहां दो भुटमें इन्यन हो गया और APU तो भाई साब सम्में लगना है ने तो सुचुरा इस्टार कोई से होगा धकेल के इस्टार्ट होगा लेया धकेलते हैं गारी बंद हो जाती तो आप कहें धकेलते हैं कि चकवा तनी सा नाच जाए तो जहाज यहां को धके लेंगे कि नाच नाच धकलाएगा वाँ पे तो तनी सा नाचाने का काम कुन करता है यह APU पीछे लगल है तनी सा नाच गिया बस तर्बाइन चालू तर्बाइन नचा देगा फैन को जेट इंजन को जहाज उड़ जाएगी सिंपल अब से आज समझेए कि जहाज तो उड़ गया इसम अब भी जेट इंजन है इस चारगो है थरोजेट मार ली ली ने खूब धेर चिडिया जो थे अकव्ण सब कवड काये अगो कवड अमर जाएगा ना तो बाकी कवड अंसन पर बढ़ निकालेगा तो कवड सब कर रैली निकला था यो इंजन यह इंजन धाए धाएग टरबाइन कहेगा जी शुच्राइख खाईगे तो अक्सिजन माग रहे तो तो कवगा दे रहा है अंदर वे आग लग जाएगा अब क्या होगा यहाँ पर इसे दिकत हो जाएगा यहाँ पर तो इसके लिए भी कोई समस्या नहीं है अगर जितन पूरा का पूरा इन्यन बंद हो जाए तो भी जहाज को कोई दिकत नहीं है क्योंकि जहाज ग्लाइड कर सकता है आप चील कोगा को देखिएगा चील पंक से उड़ता है अगर यह जहाज बहुत हाइट पहना तो अगर यह एक फीट नीचे आएगा ना तो उसके लिए वह तीस फीट आगे जाएगा जहाज डारेक नीचे नहीं आता है इसी आएगा अराम से तो सोचिए अगर वह एक किलो मीटर उचा है तो एक किलो मीटर आने के लिए उसे तीस किलो मीटर आगे जाना पड़ेगा तो वन इस्टू थी का रेशियो रहता है जहाज में इसलिए जहाज को उड़ाए जाता है 40,000 feet पर अब सचुरा उगया है 30,000-40,000 feet पर अब उससे 30 गुना का ratio है सोचे कितना आगे जाके आराम से उतर सकता है किसी runway पर pass के area में पूछे कि A26 से यह न कही runway है कोई का ना runway नहीं है तो काई कि जा इंचन बंध हो गया अब तो हम खाली glide कर रहे है जतना हमरा height है उससे हम 30 गुना दूरी जा सकते है तो pilot आराम से decide करेंगे सा कि कितना जा सकते है इस area में runway है तो उतार दो और नहीं है तो देखे गाशा कहीं बढ़िया खलिया खेत खनिया नहीं वहीं crash landing करा देगा और नहीं तो नदी होदी है नहीं होद तरह की अंदर में बती light पंखा भूग भूगवा light सब चीज का supply दे रहा था इन्यनमा बंध हो जाएगा नो तो अनहार हो जाएगा जहाज में तो passenger लोग में अनहार हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं है आगवा cockpit जिसमें अनहार हो जाएगा तो बटन में नहीं दिखेगा कोई जी कहाँ डायट ना है तो धमाल मूवी की तरह लाल बटन है नहीं दबाना तो दबा दिये गिरा देगा तो इसके लिए इस जहाज में एक extra बिजली घर दे दिया जाता है छोटा मोटा बिजली घर कैसा बिजलीगा पहले cycle चलाते हों तो एक डायनेमो लगा रहता है उसको चकवा से नचा दिजेगा तो यतना देल नचेगा आपका लाइटिया जला देगा तो यही क्या किया जता है एक ram air turbine होता है ram air turbine क्या था एक पंखा टाइप का यह तभी नीचे down किया जाता है जब यहisyन सारे के सारे काम करना बंद कर देते है और ingyन काम कर रहा है तो फिर rat lepkinla बिना का जिरूआथे कामे कर रहा है तो rat lepkinla बिना का जिरूआथे जब सारा ingyन खतम हो जाता है और power नहीं आता है मतलब है light वगरा बंध हो जाती है तब rat का परियोग किया जाता है और rat का परियोग नहीं करेगा तो जो cockpit है उसमें पूरा अनहार हो जाएगा इस सारा बत्ती उत्ती बंध हो जाएगा फिर उसको उठाना पड़ेगा hydraulic system काम नहीं करेगा तो जादे दिक्कत होगा तो emergency के लिए यह भी एक तरह का कह लिजे तो इन्यन है जो केवल और केवल पावर सप्लाई देता है करने के लिए इदे के बकलो लियाई को जहां करिए उधर उड़ा रहे गीर जाएगा इन्हें कुझ जहां करिए जो उड़ रहे बीमानों की speed को बहुत जादे बढ़ा देता है तो पहले समझे रैम जेट और स्क्रेम जेट किसी जहाज वगरा में success नहीं हो पाते है इसका परियोग missile में किया जाता है यह क्या करता है speed कैसे बढ़ाता है किसी भी जहाज में jet engine लगा जैसे इसमें भी jet engine ल लेता है और बीच में रुकावट लगा दिये जरता है यह रुकावट क्या करता है हवा को बहुत जादे हवा को ले लेता है और जाने का जगा बहुत कम है अब जब जादे आदमी है पूरा pressure से हवा ले लिए हैं अंदर कम है तो आटोमीटिक यहाँ pressure generate हो जाएगा और इसमें तो रैम जेट या स्क्रेम जेट लगा तो इसमें तो पंखी है यह नहीं है तो जाजिया को प्रारंबे की speed कैसे देगा तो रैम जेट और स्क्रेम जेट एक ऐसा engine है जो jet engine में लगाने के बाद लगाना पड़ता है इसे जो extra energy दे सके इसे क्योंकि इसके आगे पंख पीछवा ओर एकडम पथला डिएकश्वा अपण लाया है यहां तो इत्म पतला है यहां यहां से हवा सोचेगा भागे यहां से यह क्रहता दुट необход और सोच रही थी कि भागे अप तक यहां आग लगा दिया तो हवा और गरम हो और भान भाग जाएगा यहां पर इसलिए टर्बो जेट, स्पीड धीमा, रैम जेट, मीडियम, स्क्राम जेट सबसे तेज हो जाता है। लेकिन ये दोनों के दोनों इंजन में आगे फैन नहीं लगे होते हैं यानि ब्लेड नहीं लगे होते हैं इसलिए ये किसी चीजको स्टार्ट नहीं कर सकते हैं। तो हम लोग जब छोटे-छोटे थे न, तो मिसाइल जब देखे थे, आप ब्रमोस मिसाइल को देखेगा न, तो आगे खोकला टाइप का दिख रहा होगा, आपको अगर इसका इमेज देखेंगे, तो ये देखेगा आगे न, इसका एक नोक टाइप का निकला हुआ, अंदर रहा रहा है, तो हम लोग ये सोचते थे, इसमें तो हावा फंस जाएगा, ये स्पीड नहीं भागेगा, इसको एकदम सुया जहाज की तरह बनाना चाहिए, ताकि ये रहावा में रगडाई नहीं सीधे भाग जाए, बाद में समझ में आया सुचुरा, कि इसमें पिछवा लगा है जेट इंजेन, जो इसको धकेल रहा रहा है, सॉलीड इंज़न लगा है, और आगे जो लगा है वो रैंग जेट है, जो स्पीड पकड़ने के बाद, स्पीड को बूस्ट करने का काम अता है, तो भारत ने अभी जो मिसाईल बनाए है, वो एक्शुली रैंग जेट और Scram Jet missile बनाया है तो अभी जो हम पिछले 10 मिनट से चिला रहे थे आपको Jet Ingen, Jet Ingen हमारा मकसर नहीं था आपको Jet Ingen समझाना Actually missile जो बनी है Hypersonic उसमें Scram Jet Ingen का परियोग हुआ है लेकिन आप ही बताईए जिस लड़का को Jet Ingen समझ में नहीं आएगा कौनची बुझेगा सचुरा की Scram Jet कौनची है अब आप बताईए इसमें पिछवा लगा है Jet Ingen ये उड़ा दिया Speed हो गया तो दिखिए गोए थे लोला बईले है तो मूँ फर ले ना कि कौनची है हाई ये है आपका Ram Jet है तो इसमें से और बढ़ कर देंगे तो Scram Jet हो जाएगा मतलब इसमें ये को भगा रहा है Jet Ingen और और क्या है हवा एक्स्ट्रा घीच रहा हुआ पीछे फेक दे रहा हवा को आग लगा के तो एक्स्ट्रा Speed दे देता है तो जितने hypersonic missile होती है जिसमें Ram Jet या Scram Jet लगा रहता है उसमें देखेगा ये मूँ बोइले रहता है कोई भी चीज नीचवा से देख रहे हुए यहाँ पे भी उन्ही मूँ बोइले है वो क्या है Scram Jet या Ram Jet किसी भी missile में देखेंगे न तो missile को देखेंगे तो missile ऐसे रहेगी आगे खोगला रहेगा उसमें एक ठोई से कुछ निकला रहेगा यह क्या चीज है Ram Jet या Scram Jet वाला हिस्सा है तो Jet उससे अच्छा हुए Ram Jet और उससे अच्छा हुए Scram Jet एक चीज देखेंगे होंगे जहाजों के उपर water salute किया जाता है यह तीन चीज के वज़े से किया जाता है जब कोई जहाज नया नया injury करता है अभी अभी करखाना में से बन के आया है पहली flight है तो नहीं देखते हैं दुलहीन पहली बार आती है तो परछाओना होता है बहारो फूल बरसाओ मेरा महबूब आया है तो यह फूल बरसाएगा है तो रन में गंदा हो जाएगा यहाँ पर उबढखाबॉड इसलिए पानी बरसाते हैं समय यहाँ पर और अगर कोई जहाज रिटायर हो रहा है तो भी उसको water salute दिया जाता है देखे होंगे राफेल का वीडियो बनाए थे तो उसे अमबाला में water salute दिया था हलाकि इसके पीछे जो मेन कारण है water salute दिखे यह तो वह ऐसा तमल यहाँ water salute करना है तो हमेशा यहाँ पर दमकल की गाड़िया खड़ी रहती है इसका सबसे बड़ा जो रिजन है कि जब जहाँ ठंडे एरिया से आता है जैसे कस्मीर से आया है या कहीं high altitude पे आया है तो उचाई पर जाने पर temperature घट जाता है तो जहाँ की उपर बर्फ जम जाते है सब बहुत जादे मातरा में और अमेरिका में एक जहाँ crash कर गया था क्योंकि उसके उपर बहुत जादे बर्फ जम गया था तब से ये नियम बना दिया गया कि अगर कोई जहाँ ठंडे एरिया से आ रहा है तो उसके उपर water salute किया जाता है आप जानते होंगे कि बर्फ के उपर पानी छिड़ी कियेगा तो बर्फ पिघलने लगता है तो इसके उपर water salute कर देने से इसके उपर जितना भी बर्फ था वो पिघल जाता है जिससे कि जहाँज का लोड हलका हो जाता है और जहाँज गिरती नहीं है एक चीज़ और गौर की यह होंगे कि 90% जहाज ये white color की ही होती है white color के इसलिए होती है कि जब ये हवा में उड़ रही होती है और बीच में बर्फ बारी होने लगती है पटर पटर तो उसमें जहाज लड़ता है तो इसमें बहुत सारे scratch आ सकते हैं खरोच वगर आ सकते हैं कहीं धचक पचक सकता है तो अगर हम इसे रंगीन रंग देंगे ना लाल पी लहरा तो कहीं भी पचकल धचकल इसक्रेप वाला हिस्सा आराम से नहीं दिखेगा लेकिन अगर वही white color का रहेगा तो कहीं भी खरोच या कुछ भी आया रहेगा आराम से दिख जाता है इसलिए इसलिए हम लोग white color का अकसर ही जहाजों को paint आप देखेंगे जहाज की इंजन में एक की और देखेगा यह सबस्वरा इंजन में आजकर जितनी जहाज है वह एकदम गोल नहीं है बलकि नीचवा से तन सा चपता है यानि नीचे से flight आप देखें यहाँ पर भी नीचे से हलका सा चपता है देख रहे होंगे तो यह देखें यह उपर से गोल आया है और नीचे हलका सा चपता हो गया है इसका region क्या है इसका region यह है कि इंजन जो लगाए गया रहते हैं जहाजों के जो इंजन लगाए गया रहते हैं वो डैना के उपर नहीं होता है, डैना के इसको नीचे लगा जाता है, अब डैना के नीचे लगा दिने से, क्या होता है, कि नीचे से जमीन पे से जगा बहुत कम बसता है, आप दिखें बहुत कम जगा है, जमीन पे से, तो अगर जमीन पे से जगा कम है, और जहाज नॉर्मल उतरती है तो कोई दिक्कत नहीं, ऐसे नर्मल उतरे कोई दिक्कत है, लेकिन कभी-कभी हावाओं का आधी बगरा चलते है, तो उस टॉब में फंस जाती है, तो क्रोस लेंडिंग हो जाता है, cross landing में जहाज हलका तीरचा हो जाता है और हलका तीरचा होगा तो इस side का इंजन उड़ गया है और इस side का इंजन जरुवत से ज़्यादे नीचे जुग गया है तो अगर goal बना देंगे गोल तो area नीचे का ज़्यादे हो जाता है इसलिए नीचवा से तंचा उठा देता है इसलिए इसको पेदिया उठा देता है ताकि by the way cross landing हो या जट का भयानक लगे soccer काम नहीं किया तो इसे बचाया जा सके maximum से maximum कोशिस किया जाता है कि उपर रखा जाए ताकि ये ground के touch में ना आए तो I hope आप ये सब चीजे समझे होंगे पूरा lecture का में उस देश था कि आपको ramjet और scramjet समझा सके इसके अलावे आप देखे होंगे जहाजों में अलग-अलग type की light ये लगाई गई रहती है beacon light, runway light, runway turn of light, navigation light anti-collision light, logo light, taxi way light बहुत तरह की light होती है एक और हरा light, लाल light इन सब का मतलब होता है कि जहाज किधर खड़ा है इस सब का code होता है आप देखे होंगे हम आपको runway की सारी light से वगएरा की बारे में समझा दिये थे अब सूचना समझे आप सब लोग को जो application का इंतिजार था application आ गया है उसका नाम official नाम है cancer official यह application जो है यह play store पे इसे डाल दिये गए है इस पे जो classes इस्टार्ट होंगे वो 12 तारिक से होंगे अब ही इसमें जादे तर चीज़े lock होंगी आपको demo की चीज़े मिल सकती है बाकी आपको इसकी features देखना है तो अब आप इसे download करना start कर सकते है यह आपको play store पे available है cancer official के नाम से इसका link हम description में भी दे देंगे आप description से भी देख सकते हैं दूसरी सूचना देखे भाई मेरा यह channel official channel है मेरा मेरा original channel है Khan GS Research Center यह मेरा original channel है लेकिन channel काफी लोगों के hack हो रहे हैं इसलिए हम एक backup के लिए channel बनाया है जिसका नाम है Khan Sir Live लेकिन कुछ लोग उसका duplicate कर लिया है आप duplicate की पहचान कैसी कीजिएगा कि जो मेरा backup का channel है उसमें भी 1,00,000 से जादे subscriber है अगर किसी के subscriber बहुत कम है और मेरे नाम से बनाया है मन लिजे 30-40,000 subscriber तो समझें कि मेरा channel नहीं है वो fake channel है हमारे channel पे और दूसरा चीज अगर कोई अपना subscriber हाइड किया हुआ वहाँ दिखी नहीं रहे कितने subscriber तो भी समझें कि वो fake है मेरे channel पे जो original है Khan G.S. Research Center उस पे 2,000,000 से जादे subscriber है और जो backup के लिए बनाए हैं आपको दो-तीन दिन पहले उस पे एक लग से ज़्यादे subscriber है बाकी कई लोग मेरे नाम से कई channel बना लिये हैं आगे बाकी सब चीज़ आप समझदार है यह application चालू किज़े इस पर पढ़ाना चालू कर देंगे और दूसरी चीज़ कि आप लोग को लगता है कि application आने के बाद YouTube पर class नहीं ले सकते हैं ऐसा नहीं है आप लोगों ने इत्ता support दिया है कि हम कभी चाह के भी आपको नहीं भूल सकते हैं इसलिए YouTube पर जो चीज़े है वो ऐसे schedule चलती रहेंगी अप्लिकेशन पर भी चलेगा अप्लिकेशन पर फीस नॉमिनल फीस रहेंगी बहुत कम रहेंगी और अप्लिकेशन पर भी ऐसी विवस्था रहेंगी कि उस पर भी कुछ चीज़े free of cost ही रहेंगी तो YouTube पर 100% free है अप्लिकेशन पर भी कुछ section ऐसा है जो free है उस पर भी ऐसे YouTube की तरह वहाँ पर भी आपको knowledgeable चीज़े मिलती रहेंगी जो courses है उसके बहुत nominal fee रहेंगी जो पहले करेगा उसे कम पी मिल लेगा जितना late करिएगा उतना जादे आपको loss हो सकता है इसलिए जल्दी से जल्दी से अप्लिकेशन ले लिजे प्ले इस्टोर पर खांसर ऑफिसियल बाकी आप इसका जो courses होंगे जो lock करके रखा गया हर चीज को वह 12 तरीक के बाद lock उसका खुलेगा अब उसमें दरोगा, NTPC, railway, हर चीजों की तैयारी होगी बाइस आप हम आपको subject पढ़ा देंगे आपका च नेक्स्ट क्लास में जैहिन